Drishti IAS के Daily Current News programme में आपका स्वागत है। Daily Current News में चर्चा का विषय है विश्व धरोहर दिवस 2022। 18 अप्रैल को विश्व विरासत या विश्व धरोहर दिवस यानी World Heritage Day के तौर पर मनाया जाता है। इस दिवस को स्मारकों और स्थलों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में भी जाना जाता है। वर्ष 2022 के लिए इस दिन की थीम है विरासत और जलवायु यानी Heritage and Climate. इस दिन को मनाने का उद्देश्य पृथ्वी पर सांस्कृतिक विरासत और विविधता के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाना है। साथ ही इसका मकसद इन विरासतों के स्वर्णिम इतिहास और इनके निर्माण को बचाए रखना तथा भविष्य की पीढ़ियों को इनके महत्व के बारे में बताना है। गौरतलब है कि यह दिवस संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यानी UNESCO के द्वारा मनाया जाता है। अब जान लेते हैं विश्व विरासत दिवस के बारे में। यह दिवस पहली बार उन्नीस सौ तिरासी में UNESCO द्वारा मनाया गया था। इस दिन के लिए स्मारकों और स्थलों पर अंतर्राष्ट्रीय परिषद यानी ICOMOS द्वारा एक खास विषय निर्धारित किया जाता है। ICOMOS एक गैर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो सांस्कृतिक विरासत स्थलों के संरक्षण के लिए काम करता है। ICOMOS के अनुसार इस वर्ष चर्चा और कार्यक्रमों के लिए सुझाए गए विषयों में आपदा जोखिम, जलवायु प्रेरित, मानव प्रेरित, स्थानीय विरासत, संघर्षों में विरासत, विरासत और लोकतंत्र, स्वदेशी विरासत, पवित्र स्थान, विरासत शामिल हैं। अब जान लेते हैं भारत में विश्व धरोहर स्थलों के बारे में। भारत में कुल 3691 स्मारक और स्थल हैं। इनमें से 40 को UNESCO के विश्व धरोहर स्थलों के रूप में शामिल किया गया है। इनमें ताजमहल, अजंता एलोरा गुफाएं आदि शामिल हैं। इसके अलावा इन विश्व धरोहर स्थलों में असम में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जैसे प्राकृतिक स्थल भी शामिल हैं। प्रिय व्यूअर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.